हलो गैज में खुशिरो आपका स्वागत करती है दे न्यूस्टक चैनल में सड़क की खुदाई के दोरान मिला कुछ ऐसा की लोग है रहे उस चीज को देखे चलिए जानती है क्या है यह पूरा मामला कहां से आ रहा है हमारे सामने उसके बारे में हम आज की न्यूस में आज क सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीचे बला इकन को दबादेची जन करें अचलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए जरूर जाए और साथ के साथ एक टोकते हो भी जरूर जई तो शुरू करते हैं आज की निस चीन के हीू ओन गाउं से हमारे सामने ये माम ला रहा है जहां पर अच्छली सडक निर्मान के लिए खुदाई करने के लिए लोग बुलाई हुए थे और वहां पर बड़ी-बड़ी मशीने भी शामिल थी और खुदाई हो रहे थी और आप लोग こ ये चीज़़ बता देगा अक्छली इंसान के हाथ में कभी आईसे जीज़़ लग जाती है जिसकी उसने कभी भी कलपना तक नहीं की होती है और जब उसके हाथ में ऐसे चीज़़ लगती है तब वो नहीं बाकी जो भी लोग इसके बारे में जानती है वो लोग हैरान हो जाती है तो ये भी जो मामला है वो आपको काफ़े ज़दा हैरान कर देगा क्योंकि वहाँ पर जो लोग खुदाई कर रहे थे उन्हें इंसानों के हाथ में कुछ ऐसी चीज़े लगी कि आप भी उसके बारे में जानके हैरान हो जाएंगे जब वो खुदाई कर रहे थे तब उन लोगों को पत्थर जैसी चीज़े दिखाई दी और वो ऐसे शेप में थी जो कि मानो की कोई अंडा हो और वो इतनी बड़ी थी कि लोग उसको देखके काफी ज़दा हैरान हो गए थे पर तब तक यह चीज़ पता चल चुके थी कि आपचली में ये तो काफी ज़दा स्ट्रॉंग है और ये कुछ पत्थर नहीं हो सकता अचली में ये जो अंडे हैं ये कोई डैनसौर के अंडे हैं और हम आपको ये चीज़ बता दे कि इसी शेहर में पहले भी 1996 में बच्चों के हाथ में कम से कम 17 अंडे लगे थे जो कि डैनसौर के थे और उसके बाद इस शेहर को गिनिस रिकॉर्ड बुक में भी शामिल किया ये जो तित्व भी बन चुके हैं शेप बन चुकी है और इसमें से 19 अंडे जो हैं वो अभी शही सलामत है तो अभी अंडों को लाब में शही सलामत रखा गया है पर जिन लोगों ने खुदाई की है वो अभी तक अपनी आखों के उपर यकीन नहीं कर पा रहे हैं उनको कह होरी और तो ही नै न न ही ड़े लग लग रहा है तो गाइस आप बताईए अगर आप वहाँ पर होते हैं आपको खुश को जोती हैं डल लगता और अगर डल लगता तो कहारण जो जो होत nowhere अगर kicked आते हुए जरूर जाहिए क्योंकि आपके विचार हमारे ये बहुत ही जादा इन्पॉर्टेंट है कमेंट बॉक्स खाली पड़ा है कमेंट भरते हुए जरूर जाहिए इसी के साथ मेले थी इसाज़त बबाई टेक कियर